हेलो बच्चों, आज हम करने वाले हैं व्यंजन अण। अण बोलते वक्त हमारी जीभ थोड़ी सी पीछे को जाती है और मुड़ती है, लेकिन कहीं छू नहीं रही। अण अण से तो कोई भी शब्द नहीं होता। इसका इस्तेमाल आप बड़े होकर सीखेंगे। अब देख लेते हैं इसको कैसे लिखते हैं। ये देखिए, बच्चों ने यू तो पता है ना, इंग्लिश का यू, ऐसे स्ट्रेट लाइन नीचे आती है आती है आती है, ऐसे मुड़ गए, जैसे गाड़ी मुड़ती है और ऊपर गए, फिर पेंसिल को उठाया, एक सीधी लाइन नीचे तक बनाई और बना दी छत की लाइन। देखिए, ब्लू लाइन से सीधा सीधा आए, आधे रास्ते तक याद आए, अरे मुझे तो ये मैं भूल गई कुछ सामान लेना, तो यू टर्न ले लिया। क्या ले लिया? वापस यू टर्न मुड़ गए और फिर ब्लू लाइन से सीधा नीचे सेकंड ब्लू लाइन तक आ गए और छत की लाइन बना दी। ये बन गया अणा। सीधा आए, मुड़ के ऊपर गए, फिर पेंसिल उठाई, फिर एक सीधी लाइन बनाई और छत की लाइन बना दी, अणा। सीधा आए, मुड़ के ऊपर गए, पेंसिल उठाई, सीधी लाइन नीचे तक बनाई और छत की लाइन, अणा। बुक में भी आसान है, नीचे इसको ब्लू लाइन तक नहीं छूना, ऐसे बनाया और सीधी लाइन ब्लू लाइन तक छुई और छत की लाइन। ये देखिए, सीधा आए, मुड़ के ऊपर गए सीधा और एक सीधी लाइन नीचे की लाइन तक लग गई और छत की लाइन। बच्चे ये दोनों पंक्तियां बहुत सुंदर सी कर लेंगे। अब देखिए यहाँ आ गई एक एक्टिविटी। अरे वाह, क्या है इसमें? ठ, ढ, ट, ड। अब ठ से क्या होता है? डमरू, ठप्पा। हम्म, इसकी आवाज़ ठ आ रही है तो इसको हम ठ से मैच कर देंगे। अच्छा, ये क्या है? डमरू, ड। आवाज़ कौन सी आ रही है? ड। ड कहाँ है? ड से इसको मिला देंगे, मैच कर देंगे। और ये क्या है? ढक्कन, ढ। कैसी आवाज़ आ रही है? ढ।
तो इसको ढ से मिला देंगे। और ये क्या है? टब। हाँ जी, ये तो टब है। टब में ट की आवाज़ आ रही है। तो बच्चे क्या करेंगे इसको? ट से मिला देंगे। अरे वाह, अपने लिए ज़रा क्लैप कर लीजिए। वेरी गुड। अब देखिए, दूसरे पेज पर भी एक्टिविटीज़ हैं। अरे वाह, देखें तो ये वाली तो बड़ी मज़ेदार होती है है ना? बहुत मज़ा आता है। ये क्या है? टमाटर। तो यहाँ हम क्या ढूंढेंगे? ट। ये ट है, ये ट है, ये ट है कि ये ट है? कौन सा ट है? जो ट है उस पर हम क्या लगा देंगे? गोला। हाँ जी, ऐसे ही बच्चे ये वाली भी कर लेंगे। ठप्पा। ठप्पा में क्या आवाज़ आ रही है? ठ की। यहाँ क्या ढूंढेंगे? ठ। ये क्या है? डालिया। डालिया में ड ढूंढेंगे। और ये क्या है? ढोल। ढम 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 बजती है ना, ढोल। ढ की आवाज़ आ रही है। तो बच्चे यहाँ क्या ढूंढेंगे? ढ। और ढ पर गोला लगा देंगे। अब ये क्या लिखा है? ठ, ड, ट, ढ, ण। लेकिन ये क्रम में नहीं है। पहले क्या आएगा? ट। तो यहाँ बच्चे क्या लिखेंगे? ट। ठ। उसके बाद क्या आता है? ठ। फिर ट, ठ, ड, ढ और अणा खाली। और ये क्या है? ट टोपी। लेकिन ट तो कहीं नहीं लिखा, तो इसको ट टोपी नहीं बोलेंगे, इसको क्या बोलेंगे? टोपी। और ये क्या है? डमरू। इन दोनों को बहुत सुंदर से कलर कर लेंगे, रंग भर लेंगे। Okay, enjoy.